हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे बी.टेक का क्रेज गिर गया है, उसका क्या समाधान है। तो फ्रेंड्स, शुरू करने से पहले आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप हमको फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, हमारे ई बुक को देख सकते हैं। तो देखते हैं अगले वीडियो में। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू कर, करते हैं अब। और आजकल मॉडर्न ट्रेंड चला है कि बी.टेक का क्रेज गिर गया है। और तो भाई बी.टेक का क्रेज गिर गया है तो क्या करें, पढ़ाई लिखाई छोड़ दे। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर उन लोग की बातों को ठीक से समझा जाए तो उनका कहने का पर्पज़ यही रहता है। और ये कहने वाले वही तर लोग होते हैं जिन्हों ज़्यादातर देखते रहते हैं, भाई उन, कोई लड़का बी.टेक किया है, अगल बगल दस पंद्रह हज़ार की नौकरी कर रहा है मुश्किल से, या बीस हज़ार की, तो तुरंत वो कमेंट कर देते हैं, एक सर्कुलर र्यूमर फैलाते हैं। मतलब अगर अपने अगल बगल चार से पाँच किलोमीटर या दस किलोमीटर के रेंज में एक र्यूमर फैलाते हैं जिसको मास र्यूमर कहते हैं। और इस र्यूमर में काफ़ी अच्छे खासे लोग चले आते हैं कि भाई बी.टेक का क्रेज गिर गया है, अब इसको करने से कोई फ़ायदा है नहीं। और वे कहने वाले वही लोग होते हैं जो ज़्यादातर ई लिटरेट होते हैं, यानी जो निरक्षर होते हैं। और उनके पास अगर किसी हाल में कुछ पैसे हैं, जैसे कि मान लीजिए उनके पढ़े लिखे नहीं है फिर भी उनके पास अच्छे खासे पैसे हैं, तो फिर वो एक तरह से ताना देते रहते हैं, पढ़ने लिखने से फ़ायदा क्या यार, ऐसे इंजीनियरिंग करने से क्या फ़ायदा कि कुछ इनकम ही ना हो, हम लोग को देखो, मैं तो यार हम लोग कुछ करते ही नहीं, लेकिन हम लोग के पास अथाह पैसा है। तो फ्रेंड्स, हमारे कहने का मतलब ये है कि बी.टेक का क्रेज गिरा है। मैं भी ये कह रहा हूँ कि बी.टेक का क्रेज गिर गया है। तो भाई बी.टेक का क्रेज गिर गया है, बीएससी का क्रेज भी गिर गया है, एमएससी का गिर गया है, सबका क्रेज गिर ही गया है। तो भाई पढ़ाई लिखाई छोड़ देना चाहिए वाकई में एक आदमी को। तो कहने का मतलब देखिए फ्रेंड्स, india में जो हालत है कि कंपनी नहीं बढ़ रही है, कॉलेजेस बढ़ रहे हैं, और जिसके कारण क्या हो रहा है, गैपिंग क्रिएट होता जा रहा है रोज़गारी और बेरोज़गारी के बीच में। तो जब कंपनी ज़्यादा बढ़ेंगे नहीं और हर साल ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट पास होंगे तो भाई सबको कहाँ से रोज़गार का अवसर मिलेगा, ये कह लीजिए सबको कहाँ से काम मिलेगा। तो इसका कहने का मतलब ये भी नहीं हुआ कि आप बिल्कुल से पढ़ाई लिखाई छोड़ दें। और तो भाई पढ़ना तो पड़ेगा ही, तो ऐसा तो नहीं भाई कि हर किसी का क्रेज गिर रहा है तो भाई आदमी पढ़ना लिखना ही छोड़ दे, भाई पढ़ना तो पड़ेगा ही, क्योंकि भाई हम अशिक्षित तो नहीं रह सकते हैं। और पढ़ाई लिखाई का मतलब केवल पैसे से ही नहीं होता है। अगर एक इंसान के पास बहुत सारे पैसे होते हैं लेकिन वो बहुत ज़्यादा फिट भी नहीं रहता है, तो पढ़ लिख कर आदमी अपने का फिट फिट करता है, मिच्योर करता है। अगर धनी कुछ सब कुछ हो ज़्यादा होता, सब कुछ धनी होता, तो गौतम बुद्ध अपना धन का किला छोड़कर बगीचे में जाकर तपस्या नहीं कर रहे होते। तो इस तरह की चीज़ें हैं जो भाई आम आदमी को नहीं समझ में आती है। education बहुत ही ज़्यादा पावरफुल चीज़ है, education के बाद ही मनी आती है, तो इस चीज़ को आप समझिएगा। और education के साथ साथ जो मनी आती है वो बहुत ही सुंदर लगता है। तो खैर हमारे कहने का मतलब ये था, जिन लोगों को भाई बार बार ये मुझे सुनने को मिलता है, लोग मुझसे कहते हैं सर बी.टेक का क्रेज गिर गया है तो क्या करें। भाई बी.टेक क्या कहीं क्रेज नहीं गिरा, हर किसी का गिर गया, एम बी ए का भी गिर गया है, आई I T से जो बी टेक कर रहा है उसका भी क्रेज गिर ही गया है। उतना जमकर प्लेसमेंट नहीं होता है जो किसी ज़माने में दो दशक पहले हुआ करता था। और यही हाल आपका आई एम से एम बी ए का भी है, उसमें बहुत ज़्यादा हैवी मात्रा में आपका नहीं होता है, केवल अखबारों में देखने को मिल जाता है कि हाँ इतना करोड़ का प्लेसमेंट हुआ है। वो तो भाई दिखाने के लिए होता है, अंदर की बात तो कुछ और ही होती है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो कहने का मतलब एक बेकार की बातों में मत पड़िए, education को आप महत्व दीजिए, education को के बियॉन्ड जाने की कोशिश मत करिए, क्योंकि education बहुत ही सुंदर है चीज़ है। आप खुद फिट रखेंगे तो आप अपने आगे आगे आने वाले जनरेशन, अपनी फैमिली को इस education के थ्रू फिट रख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ लेटेस्ट जानकारी के साथ। Till then good bye.